नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव राज चौहान स्वागत करता हूं आपका Yureka Tech चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे digital board लेने से पहले किन छह बातों का बहुत ज़्यादा हमें ध्यान देना चाहिए। अगर ये छह बातें आपने नोटिस कर ली तो आप कहीं भी किसी भी कंपनी में अगर जाते हैं, पैन इंडिया कहीं भी अगर आप digital board interactive flat panel लेते हैं तो आप सही ले पाएंगे। तो बिल्कुल वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिए और आप नोटिस कीजिएगा जो पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। जो सबसे पहला है, जो सबसे पहला हम लोगों को साइज डिसाइड करना, सही साइज डिसाइड हम लोग कैसे कर सकते हैं, जो हम लोग के क्लासरूम का स्ट्रेंथ है उसके हिसाब से, जो क्लासरूम में हमारे बच्चे बैठ रहे हैं वैसे जगह जहां पे हम लोग इसके थ्रू ट्रेनिंग दे रहे हैं वहां पे वो साइज की विजिबिलिटी और रीडेबिलिटी कैसी है उसके हिसाब से लेना चाहिए, ना कि क्लासरूम का साइज कितना बड़ा है उसके हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई आ, वैसा है जो यूट्यूब के लिए कंटेंट बना रहा है अपने स्टूडियो में, अगर उस, उसका स्टूडियो कुछ बड़ा है और छोटा है उसके हिसाब से अगर वो साइज लेता है कि हमारे बड़े छोटे के हिसाब से, तो वो सही साइज डिसाइड नहीं होगा। वो डिसाइड होना चाहिए कि वो कंटेंट किस तरह का प्रिपेयर कर रहा है, क्या वो मैथ्स का बना रहा है, क्या कोई कोई स्कूल्स के लिए कर रहा है, इंजीनियरिंग के लिए कर रहा है, या कोई आ, और चीज़ों के लिए कर रहा है, तो उसका कंटेंट कैसा है, उसकी विजिबिलिटी कैसे आ रही है, उसकी फॉन्ट की रीडेबिलिटी कैसी है, उसके हिसाब से साइज डिसाइड होना चाहिए। दूसरा जो बात आपको ध्यान देनी चाहिए वो है डिस्प्ले क्वालिटी। पैनल की डिस्प्ले क्वालिटी कैसी है, एच डी है, फुल एच डी है, फोर के है। फोर के में भी बहुत सारे अलग अलग क्वालिटी है, बहुत सारा फोर के जो आता है, जैसे कि अभी आप इमेज देख रहे होंगे दोनों फोर के में ही दिख रहा है। तो फोर के में क्या है कि उनके निट्स होते हैं, इंटरनल टेक्नोलॉजी होती है, ब्राइटनेस की एक क्वालिटी स्टैंडर्ड होता है, उसके हिसाब से जो उसकी कंटेंट की क्लियरिटी, पिक्चर की क्लियरिटी, वीडियो की क्लियरिटी कैसे आ रही है, वो उन चीज़ों को भी आप नोटिस करें। सेकंड ये हो गया। थर्ड जो पॉइंट है वो टच टेक्नोलॉजी, टच की टेक्नोलॉजी कैसी है। तो तीसरा जो है पॉइंट हमारा टच स्क्रीन टेक्नोलॉजी, जो आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा, हम लोग बात करेंगे टच स्क्रीन टेक्नोलॉजी के बारे में। अब ये टच स्क्रीन टेक्नोलॉजी क्या है कि जब हम लोग राइटिंग करते हैं उसकी स्मूथनेस हमको देखना है, इरेजर जो करते हैं, इरेज करते हैं, उसकी स्मूथनेस हम लोग को चेक करनी है, राइटिंग की एक्यूरेसी चेक करनी है। अगर कोई डेमो दे रहा है या किसी का आपने वीडियो देखा उसके थ्रू ही ले लिया, आप बिल्कुल जज नहीं कर पाएंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप उस पर राइटिंग करके एक बार देखिए कि उसकी राइटिंग की स्मूथनेस कैसी है, इरेज कर रहे हो उसकी कैसी है, एक्यूरेसी कैसे आ रही है जब आप राइटिंग कर रहे हैं। जब एक बार आप खुद लिखेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, चाहे वो आप yureka के टेक्नोलॉजी, Yureka technology में आए, yureka का बोर्ड आप यूज करें या किसी भी एक्स वाई जेड कंपनी में जाए, तब भी आप एक सही digital board interactive flat panel के बारे में डिसाइड कर सकते हैं। जो जो नेक्स्ट पॉइंट है जो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे टेक्नोलॉजी की, वो है ऑडियो क्वालिटी। हम लोग वीडियो क्वालिटी ने तो देख लेते हैं, टच भी देख लेते हैं, उसके बाद आती है ऑडियो क्वालिटी, जो कि बहुत कम लोग ध्यान देते हैं ऑडियो क्वालिटी पे। बिल्कुल ऐसा ना हो कि हमें कोई अलग से ऑडियो या स्पीकर लगानी पड़े। आप उसका ऑडियो क्वालिटी भी चेक करें कि इनबिल्ट स्पीकर की साउंड क्वालिटी 100% वॉल्यूम पे कैसी है, कहीं साउंड क्वालिटी फट तो नहीं रही है, ऑडिबल है, साउंड क्लियर आ रहा है, उसमें क्या अलग अलग मोड भी है। जैसे अलग मोड कहने का मतलब कि एक डिजिटल डॉल्बी साउंड होता है। सिर्फ क्लास में डिजिटल डॉल्बी अगर चला देते हैं, कुछ ऐसा कंटेंट है जो एजुकेशन रिलेटेड है जिसमें कि मोनो साउंड चाहिए, उसमें ना बास नहीं चाहिए, टर्बल नहीं चाहिए, और भी बाकी सेटिंग्स जो म्यूजिक के लिए जैसे चाहिए होता है वो नहीं चाहिए। म्यूजिक के टाइम में म्यूजिक वाला, और बाकी अगर उस तरीके का कंटेंट या वीडियो है जिसमें कि मोनो साउंड चाहिए तो मोनो चलना चाहिए। इन चीज़ों का भी ध्यान होना चाहिए। जो नेक्स्ट पॉइंट है, इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे ऑडियो क्वालिटी के बाद जो आता है हमारा जो digital board हो गया, इसमें सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस आते हैं। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग को ध्यान देना चाहिए, इंश्योर होना चाहिए कि वैसा एप्लीकेशन हो, वैसा सॉफ्टवेयर हो जो हमारे पर्पस को सॉल्व कर रहा हो। ऐसे नहीं कि जो टीचिंग सॉफ्टवेयर होता है बहुत सारे फंक्शंस हमने दिखा दिए, बहुत सारा कोई कंपनी फंक्शंस दिखा दिया, जो एक एडुकेटर के लिए, एक यूजर्स के लिए वो फ्रूटफुल ही नहीं है। तो सबसे पहले उन चीज़ों को देखना है कि अगर जो हमें चीज़ें पढ़ानी है या इस पे प्रेजेंट करना है या कंटेंट बनाना है, तो पीडीएफ के थ्रू, पीपीटी के थ्रू राइटिंग चाहिए, तो पेन का कैसे फंक्शंस है, बैकग्राउंड के क्या फंक्शंस है, बाकी अगर मैथमेटिक्स अगर आपको करना है उसमें कितना ये हेल्पफुल है, या जो भी आपका पर्पस है उसमें ये कितना हेल्पफुल है, तो वो सबसे पहला मैटर करता है। उसके बाद लोग जनरली क्या करते हैं कि बहुत सारे ऐसे फीचर्स के बारे में आपको दिखाएंगे जो जनरली दिखेगा नहीं बोर्ड में, और आप उन्हीं चीज़ों को देखते रह जाते हैं। साइकोलॉजिकली आपका उधर दिमाग चला जाता है, बट बिल्कुल नहीं, आपको साइकोलॉजिकली डाइवर्ट होना चाहिए। आपको देखना चाहिए आपका क्या पर्पस है, वो सारे टूल्स उसमें हैं कि नहीं, और इजीली उस आप टूल्स को यूज कर पा रहे हैं कि नहीं। उसके बाद आती है सॉफ्टवेयर्स। कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स लोग बताते हैं, आ, कुछ में प्ले स्टोर नहीं होता है, बहुत सारे बोर्ड में प्ले स्टोर होता है जहां से हम लोग सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं, एपीके फाइल इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे बोर्ड में वो सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं करता है, वो चलता नहीं है। तो आप कभी-कभी जब प्ले स्टोर है उससे आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कराइए और चेक कीजिए कि क्या इट इज सपोर्टेबल ये भी देखना होता है, क्योंकि इन सारी चीजों पे उस बोर्ड का hardware, software and the compatibility of hardware software ये पता चल जाएगा और ये पता चल जाएगा कि ये बोर्ड आपके लिए सही है कि नहीं। अभी तक जो हम लोग बात कर रहे थे वो सारे कि क्या-क्या पॉइंट्स हमें इसमें चेक करनी चाहिए और आ, उसके बाद हमें बोर्ड लेना चाहिए। पांच पॉइंट डिस्कस कर लिए। जो लास्ट है, जो कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है फिर, वो है प्राइस। कि प्राइस क्या होना चाहिए, प्राइस हम कैसे डिसाइड करें कि ये हमारा जो बोर्ड का प्राइस है उसके लिए हम कितना दें। मार्केट में अगर आप आ रहे हैं, कोई भी चीज है, जैसे आप घर में यूज कर रहे हैं, मोबाइल यूज कर रहे हैं, टीवी यूज कर रहे हैं, गाड़ी यूज कर रहे हैं, टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, घर में जितनी भी चीजें आसपास में जो भी चीजें आप यूज कर रहे हैं, सब में एक वर्सेटाइल रेंज आता है। रेंज मतलब कि कम रेंज से लेकर के हायर रेंज तक, low range, mid range, high range. वैसे ही इसमें भी ऐसा नहीं है ये 75 इंचेस का पैनल है, बोर्ड है, तो ऐसा नहीं कि 75 इंचेज आ, सारी कंपनी का, चाहे वो yureka का हो या एक्स वाई जेड का हो, सबका एक ही जैसा होगा, बिल्कुल नहीं। जो बाकी के पहले पांच पॉइंट बताए हैं उन चीजों को आप चेक करें, देखें, उसके बाद आप डिसाइड करें। क्योंकि ये एक बोर्ड फॉर एग्जांपल 75 इंच का पचहत्तर हजार से लेकर के ये आपको 4 लाख तक भी हो सकता है। तो इसमें ये देखना है कि क्या आप किसी के ब्रांड के नाम से पैसा आप पे करना चाहते हैं, आप अपने यूजेबिलिटी के हिसाब से देना चाहते हैं, या आपको यूजेबिलिटी से मतलब नहीं है, आपको टच, टच टेक्नोलॉजी से मतलब नहीं है, एक्यूरेसी थोड़ा लेफ्ट एंड राइट भी है तो चलेगा, उसकी टच सेंसिटिविटी अगर कम भी है तो चलेगा, आप उसके लिए दे रहे हैं, एक सिर्फ फॉर्मेलिटीज कर रहे हैं digital board लेने का, तो आप उस हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं और आप पे कर सकते हैं। उसके बाद जो है एक चीज और ध्यान देनी चाहिए जब हम प्राइस की बातों पे आते हैं, क्वालिटी सेल्स आफ्टर सर्विस, जो सेल्स आफ्टर सर्विस है वो कैसा है। उसके बाद बोर्ड की क्वालिटी के बाद सेल्स आफ्टर सर्विस पे बहुत बड़ा मैटर करता है। तो उसका सर्विसेज कैसा है, उसका इंस्टॉलेशन कैसा है, उसका मेंटेनेंस क्या है, इन सारी बातों पे भी ध्यान देना चाहिए। आज के लिए इतना ही, आगे इस तरीके की वीडियो लाते रहेंगे। आप लोग हमें इसी तरीके से प्यार देते रहिए, लाइक सब्सक्राइब करते रहिए और अच्छे अच्छे वीडियो लाएंगे और आपका हेल्प करेंगे कि कैसे आप एक अच्छे बोर्ड ले सकते हैं, कैसे आप ग्रो कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.